Hello student, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो बीएससी और msc Chemistry स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप भी एमएससी के बाद जॉब सर्च कर रहे हैं तो इस वीडियो से आपको बहुत कुछ हेल्प मिलेगी। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी वेबसाइट के बारे में, एक ऐसे ग्रुप के बारे में जहां पर डेली Pharma जॉब पोस्ट की जाती है। तो आपको कैसे इस वेबसाइट से इंफॉर्मेशन लेनी है, कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन आपके लिए काम की होगी और जब भी आप इस वेबसाइट पर कोई जॉब देखते हैं तो कौन-कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना है, उन सभी के बारे में बात करूंगा। वीडियो की शुरुआत में ही आपने डिस्क्लेमर देख लिया होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कुछ ऐसी बातें हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी है जब आप बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट जॉब्स के बारे में इस वेबसाइट पर देखोगे। वेबसाइट का नाम है daily pharma job. Daily pharma job के नाम से इनका व्हाट्सएप ग्रुप भी है। डेली Pharma जॉब के नाम से लिंक्डइन पर भी इनका ऑफिशियल पेज है, जहां पर ऑलमोस्ट 2,70,000 फॉलोअर्स इनके ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। तो यहां पर daily pharma related job post की जाती है। तो आप भी अगर BSc chemistry, MSc chemistry fresher student हैं तो आप इस वेबसाइट की हेल्प लेकर अपनी जॉब सर्च को इफेक्टिव बना सकते हैं। आप इनके लिंक्डइन पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर ऑलमोस्ट 2,70,000 लोग ऑलरेडी इनसे जुड़े हुए हैं। आप इनके व्हाट्सएप ग्रुप से भी कनेक्ट होकर डेली Pharma जॉब की अपडेट ले सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने वीडियो की शुरुआत में भी आपको कहा था कि कौन-कौन सी ऐसी बातें हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी चाहिए जब भी आप इस तरह के व्हाट्सएप ग्रुप या डेली Pharma रिलेटेड कोई भी जॉब की पोस्ट देखते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि आपको उस जॉब रिलेटेड इंफॉर्मेशन को अपने ओर से भी वैलिडेट करना है। आपको अपने एंड पर भी उस इंफॉर्मेशन को वैलिडेट करना है। उनकी वेबसाइट पर जाकर देखिए कि उनकी लोकेशन सच में वहीं पर है क्या, या फिर वहां पर कोई ऐसी ओपनिंग है या नहीं है। जिस भी कंपनी की ओपनिंग आती है आप उनके लिंक्डइन पेज को भी चेक कीजिए कि क्या कंपनी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर या ऑफिशियल लिंक्डइन पेज पर भी उस इंफॉर्मेशन को पोस्ट किया है क्या। ऐसी कुछ चीजें हैं जो कि एज ए फ्रेशर स्टूडेंट आपको हमेशा करनी चाहिए। कोई भी इंफॉर्मेशन आप कहीं पर देखते हैं जॉब रिलेटेड तो आपको ब्लाइंडली उस पर ट्रस्ट नहीं करना है, अपने ओर से भी उसको वैलिडेट जरूर करना है। तो ये एक कॉमन मिस्टेक है जो कि कई सारे बच्चे करते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चों के कमेंट भी आते हैं कि वो डायरेक्टली वॉक इन के लिए चले जाते हैं। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। वॉक इन में जाने से पहले आपको अपने एंड पर इंफॉर्मेशन को वैलिडेट करना है। कोई भी फ़ोन नंबर हो तो उस पर कॉन्टेक्ट करना है, उससे पूछना है। और अगर आपको लगता है कि जॉब डिस्क्रिप्शन मेरी प्रोफाइल को सूट करता है तभी आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है। ऐसा नहीं कि हर जॉब के लिए आप अप्लाई कर दें। आपको अपनी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग, अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जॉब में चूज करना है और उसी के अकॉर्डिंग आपको इंटरव्यू के लिए भी जाना है। इस वीडियो का मकसद यही था कि फ्रेशर स्टूडेंट को ज़्यादा से ज़्यादा जॉब अपडेट के बारे में पता चल सके। वीडियो के अंत में भी यही कहूँगा फ्रेंड्स, आप किसी भी जॉब पोर्टल पर कोई इन्फॉर्मेशन देखते हैं तो अपने एंड पर भी आप उसको वैलिडेट करने के बाद ही अप्लाई कीजिएगा। Thank you for watching this video.